हेलो दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने लोकप्रिय यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश का GK all in one video. बिल्कुल सही सुना गाइज आपने, ऑल इन वन वीडियो। इसमें एक ही वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश के टॉप 100 MCQ, जो कि इंपॉर्टेंट 100 MCQ है हिमाचल प्रदेश की सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। हिमाचल प्रदेश के टेट का जो जून में एग्जाम होने वाला है उसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, चाहे वो जेओ का हो, हिमाचल प्रदेश एलाइड का हो, प्रशासनिक सेवा का हो, क्लरिकल का हो या बैंकिंग सेक्टर में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, any kind of competitive examination जो कि हिमाचल प्रदेश में होता है और जहाँ पे हिमाचल प्रदेश की gk आती है। और इस वीडियो को मैं बताना चाहूँगा गाइज, ये hp gk की ऐसी वीडियो है जिसमें कि टॉप 100 MCQ एक ही वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो बार बार रिपीटेड होते हैं, बार बार रिपीट जो क्वेश्चन होते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में हिमाचल प्रदेश gk के, उन्हीं क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है इस वीडियो के, यहाँ पे सीरीज लिखे, इसको आप माफ़ कीजिएगा। Video will be designed by experienced tutor who had clear the TET examination या जिनने अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्लियर करके अभी जो करंटली में पोस्ट पे अपनी सेवाएं दे रहे हैं। जो ये वीडियो है गाइज, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको क्या करना है, सिर्फ आपको जस्ट ये करना है कि वीडियो को जैसे ही वीडियो क्लोज होगी इस वीडियो को लाइक कर लेना है। लाइक के साथ साथ वीडियो को कमेंट जरूर कर ले, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। गाइज मैं कमेंट करने के लिए क्यों बोलता हूँ, क्योंकि आप जानते हैं यार, आपके बहुत सारे कमेंट पढ़ता हूँ मैं, पर्सनली पढ़ता हूँ, हमारी टीम पढ़ती है और उस तरह से हम अपने जो कंटेंट है हमारा स्टडी मटेरियल उसमें सुधार करते हैं। तो प्लीज़ अपना कमेंट ज़रूर करें। जैसे ही आप लाइक करते हैं तो एक कमेंट भी आप ज़रूर दें, चाहे जिस भी तरह का आपका कमेंट देना है, अपना ओपिनियन रखना है। इसके साथ ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ही, ओनली तो ही हम बोल रहे हैं कि वीडियो को शेयर करें। शेयर कहाँ करना है, अगर आप इच्छुक है कि हमारी वीडियो शेयर करना चाहते हैं तो गाइस स्टडी ग्रुप्स जो होते हैं फेसबुक में अगर किसी आप स्टडी ग्रुप से जुड़े हैं आप वहाँ पे इसको शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप में अगर कोई स्टडी ग्रुप है वहाँ पे भी आप इसको शेयर कर सकते हैं। तो इसके साथ ही गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर HP TET TGT को सब्सक्राइब कर ले, because यही एकमात्र ऐसा यूट्यूब चैनल है जो हिमाचल प्रदेश के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग ऑथेंटिक और exact information, notification, official notification आपके सामने सबसे जल्दी और सटीक रूप में आपके लिए उपलब्ध करवाता है। तो देर किस बात की गाइस, जल्दी से रेड बटन जो है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और press the bell icons also, ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन वीडियो की मिलती रहे जैसे ही वीडियो कोई भी वीडियो यूट्यूब चैनल पे डाली जाती है। तो let's start the video. तो फर्स्ट क्वेश्चन है गाइस, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? हिमाचल प्रदेश विधानसभा के फर्स्ट जो उपाध्यक्ष थे वो थे कृष्ण चंद्र जी। इसके साथ ही दूसरा क्वेश्चन है, कौन सा जाति समूह हिमाचल प्रदेश में बहुमत में है? तो आप जानते हैं राजपूत है, जनरल कैटेगरी के लोग हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या में है। और इसके अलावा एक क्वेश्चन आता है कि हिमाचल प्रदेश में SC और ST का दिया जाता है कि SC वाले जो जाति है, जो SC जाति के लोग हैं, वो किस ज़िले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या में है, एग्जाम में आया हुआ कॉम्पिटिटिव एग्जाम हिमाचल में ये। और उस तरह से ST का भी पूछ लेता है, जो ST जाति के लोग हैं वो किस ज़िले में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो वो सारे क्वेश्चन भी इस वीडियो में हम कवर करेंगे। जैसे ही क्वेश्चन आएगा मैं आपको बता देता हूँ। और जिस क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन, ब्रीफ एक्सप्लेनेशन मुझे लगा कि करनी ज़रूरी है, वहाँ पे मैं ब्रीफ एक्सप्लेनेशन भी ज़रूर करूँगा। बहरहाल जहाँ पे नहीं बनेगी ज़रूरत वहाँ पे हम एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाएंगे, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। हिमाचल प्रदेश, माफ़ कीजिए गाइस, हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 अप्रैल को मनाया जाता है। आप जानते हैं हिमाचल प्रदेश की जो स्थापना हुई थी, फाउंडेशन रखी गई थी, वो 15 अप्रैल 1948 को रखी गई थी, 1948 को रखी गई थी। इसी रीज़न को देखते हुए हिमाचल प्रदेश में हर साल 15 अप्रैल को हिमाचल डे या हिमाचल दिवस मनाया जाता है। ओके, तो गाइज ज़्यादा एक्सप्लेन हम नहीं करेंगे हर एक क्वेश्चन को, क्योंकि आप जानते हैं हमने 100 क्वेश्चन इसमें डिस्कस करने वाले हैं, तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। इसलिए जिन जिन में हो सके, पॉसिबल हो सके, उन्हीं को हम डिस्कस करने वाले हैं। चौथा क्वेश्चन है, रॉरिक कला संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? जो रॉरिक आर्ट गैलरी है ये कहाँ पे है? ये म्यूजियम ये है नगर में, कुल्लू के नगर में ये स्थित है रॉरिक कला संग्रहालय। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं बार बार क्वेश्चन को नहीं बोलूँगा कि ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। ये टॉप 100 गाइज पूरे के पूरे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। ये हमने सिलेक्टेड क्वेश्चन ही लिए ये PDF से। अगर किसी को ये PDF चाहिए वो क्या कर सकता है, हमें पर्सनली मैसेज कर सकता है। हमारा व्हाट्सएप में एक ग्रुप है, अगर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में जाकर व्हाट्सएप का लिंक से ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे हम इसी तरह की PDF upload करते हैं। अगर फिर भी अगर आपको किसी को डायरेक्ट चाहिए PDF तो कमेंट करें, कमेंट सेक्शन में हम उसका सोल्यूशन दे देंगे। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, कुंजम दरा कहाँ स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ सभी 100 के 100 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये लाहौल स्पीति में है, लाहौल और स्पीति को अलग करता है। बहुत सारे दर्रे हिमाचल प्रदेश में आपको याद होने चाहिए, जिसमें से कुंजम दरा, कुगती दरा, इसके अलावा 4-5 दरें हैं जो अभी वीडियो में आएंगे, वो सभी इंपॉर्टेंट है। फिलहाल अभी आप इतना याद रखेंगे कि कुंजम दरा कहाँ स्थित है, तो लाहौल स्पीति में। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबा का लक्ष्मी नारायण मंदिर कितने मंदिरों का समूह है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिए हैं, तो आपको इसका राइट आंसर देखना है 6, क्योंकि आप जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश की competitive examination multiple choice question based examination होती है, जिसके पास आपको ABCD options दिए होते हैं। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है 6। चंबा में ये क्वेश्चन इस तरह से भी आता है गाइज कि लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ पर स्थित है। गाइज आप जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश एक देवभूमि है, जगह जगह पर मंदिर है, तो लक्ष्मी नारायण के बहुत सारे मंदिर है। लेकिन जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आंसर बनता है, अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि लक्ष्मी हिमाचल प्रदेश का सुप्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ है, तो इसका राइट आंसर चंबा लगाइएगा। हो सकता है कि चंबा के अलावा भी बहुत जगह पे, पर्सनली मैं भी जानता हूँ जहाँ पे लक्ष्मी नारायण और भी मंदिर है, तो गाइज आपको वहाँ पे टिक नहीं माना, आपको चंबा का लगाना है, क्योंकि चंबा का जो है वो माना जाता है लक्ष्मी नारायण मंदिर के लिए सुप्रसिद्ध मंदिर, तो याद रखना। और कितने मंदिरों का समूह है, तो 6 मंदिरों का समूह एक ही मंदिर में है। ओके, तो जैसे 84 मंदिर का समूह आगे एक सिरमौर में है, आगे आएगा वो क्वेश्चन, उसको डिस्कस करेंगे। बहरहाल अभी आपको इतना याद रखना है कि चंबा का लक्ष्मी नारायण मंदिर कितने मंदिरों का समूह है, तो 6 मंदिरों का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश हिमाचल प्रदेश की पूर्वी दिशा में स्थित है? तो आप जानते हैं कि पूर्वी दिशा में सिक्किम स्थित है हिमाचल प्रदेश का, या इसके साथ ही जो तिब्बत और चाइना है वो भी। कौन सा प्रदेश हिमाचल प्रदेश की उत्तर दिशा में स्थित है? तो आप जानते हैं प्रदेश की बात की, स्टेट की बात, तो J&K Jammu Kashmir जो राज्य हुआ करता था, अभी यूनियन टेरिटरी में डिवाइड हुआ है जम्मू और लद्दाख, वो हिमाचल प्रदेश की उत्तर दिशा में स्थित है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट प्रश्न है, अर्की कला शैली किस रियासती राज्य में फली फूली थी? तो अर्की कला शैली जो एक काइंड ऑफ शैली थी वो बागल जो रियासत थी वहाँ पर इसकी खूब विकास हुआ था। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिमाचल शाखा धौलाधार मुख्य रूप से कौन से जिले में पड़ती है? तो इसका जो राइट आंसर है हिमालय शाखा धौलाधार मुख्य रूप से कांगड़ा जिले में पड़ती है। जो धौलाधार है उसका आपको याद रखना है। वैसे तो ये 3-4 डिस्ट्रिक्ट के अंदर रेंज फॉल करती है, बट मोस्टली ज़्यादा एरिया जो कवर करते हैं वो कांगड़ा जिले का करती है। ओके, धौलाधार याद रखना है, जो धौलाधार है वो कांगड़ा जिले से ज़्यादा संबंध रखते हैं, ज़्यादा इसका हिस्सा कवर करती है। इसके अलावा कांगड़ा के जैसे मैंने बताया और जिले में भी ये फॉल करती है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिमाचल प्रदेश की सबसे प्राचीन रियासत कौन थी? तो इसका राइट आंसर है त्रिगर्त। त्रिगर्त जो है वर्तमान समय में कांगड़ा जो इसका नाम है, कांगड़ा या त्रिगर्त जो रियासत है हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी रियासत मानी जाती थी। कहा जाता है कि जो त्रिगर्त के राजा सुशर्मा चंद जी थे वो जो महाभारत का युद्ध हुआ था उसमें लड़े थे। वो भी अगर क्वेश्चन आएगा तो हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 12 है, 13वीं शताब्दी ईसा पूर्व त्रिगर्त राजा की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पे आपको दिख सकता है सुशर्मा जो है राजा सुशर्मा ने त्रिगर्त राज्य की स्थापना की थी। कब की थी? तो 13वीं शताब्दी में। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि त्रिगर्त की स्थापना जो है, त्रिगर्त रियासत या त्रिगर्त राज्य की स्थापना सबसे पहले किसने की थी? तो सुशर्मा चंद जी है उन्होंने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1857 की क्रांति के समय बुशहर रियासत का राजा कौन था? तो शमशेर सिंह। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है। आप जानते हैं कि त्रिगर्त रियासत की तरह जैसे सुकेत रियासत है उसी तरह से बुशहर रियासत है जो वर्तमान में शिमला जिले के रामपुर तहसील रामपुर का जो क्षेत्र है वहाँ पर है। बुशहर रियासत की जो स्थापना की थी, ये क्वेश्चन भी आता है। चूंकि इस क्वेश्चन में हम डिस्कस करेंगे कि 1857 की क्रांति के समय जब 1857 की नेशनल स्वतंत्रता संग्राम के लिए क्रांति हुई थी तो उस टाइम बुशहर रियासत से शमशेर सिंह जो है उस टाइम वहाँ के राजा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश विधानसभा भवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो 1925 में हिमाचल प्रदेश जहाँ पर विधानसभा है शिमला में उसकी स्थापना हुई थी, मतलब उस टाइम इसका निर्माण किया गया था हिमाचल प्रदेश विधानसभा भवन का 1925। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा शैली का मुख्य केंद्र कहाँ पर था? तो कांगड़ा शैली का जो मुख्य केंद्र है वो सुजानपुर में था, ये आपको याद रखना है। शोभा सिंह कला संग्रहालय किस स्थान पे है? तो अंद्रेटा में ये स्थान है, ये आपको याद रखना है। शोभा सिंह कला संग्रहालय किस स्थान पे है? तो ये अंद्रेटा में है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश में कुल लोकसभा क्षेत्र कितने हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो है 4। गाइज यहाँ पे आपने वर्ड पे ध्यान देना है प्लीज़। हिमाचल प्रदेश में कुल लोकसभा पूछा है तो लोकसभा में आप जानते हैं 4 है। अगर ऐसा पूछा होता था कि राज्यसभा में, तब भी आप जानते हैं कि राज्यसभा से 3 सांसद चुनकर जाते हैं। अगर इस तरह से पूछता कि हिमाचल प्रदेश में कुल कितने सांसद चुने जाते हैं तो इसमें 7 होना था। गाइज ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार आता है क्योंकि इसमें मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत सारे छात्र कर लेते हैं, इसलिए बार बार रिपीट हो रहा है। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, आपको वर्ड पे ध्यान देना। लोकसभा अगर पूछे लोकसभा से 4 चुने जाते हैं, राज्यसभा अगर पूछे राज्यसभा से 3 पूछे जाते हैं। कुल मिलाकर आप जानते हैं 4 3 7 होता है। अगर इस तरह से पूछा जाता है, कुल वहाँ पे नहीं लिखा जाता है, इस तरह से पूछा जाएगा कि हिमाचल प्रदेश में सांसद कितने चुने जाते हैं। गाइस सांसद अगर बोले तो आप जानते हैं अच्छी तरह से, आप पढ़े लिखे हो कि सांसद का मतलब होता है कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में से। अगर मेंशन करता है शब्द कि लोकसभा या फिर मेंशन करता है राज्यसभा, तब आपको 4 या 3 टिक करना है। ओके, I hope आप समझ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, हिमाचल प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है वो है एस चक्रवर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तो सिंपल क्वेश्चन है 12। की गोम्पा किस जिले में अवस्थित है? माफ कीजिएगा गाइस, लाहौल स्पीति में की गोम्पा ये स्थित है। अगला प्रश्न है 21वां, सन 1942 ईस्वी में किस रियासत में किसान सभा ने स्वतंत्र सरकार की स्थापना की थी? तो राइट आंसर है सिरमौर। चिंतपूर्णी माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ऊना में चिंतपूर्णी माता का मंदिर स्थित है। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि हिमाचल प्रदेश का सुप्रसिद्ध चिंतपूर्णी माता का मंदिर किस जिले में है? तो ऊना में है। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंग अनुपात कितना है? 972। पिछली वीडियो में मैंने ये क्वेश्चन डिस्कस किया था, वहाँ पे मैंने बताया था कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंसिस जो है गाइस, सेंसिस 2011 की इंपॉर्टेंट है, चूंकि अभी 2021 में फिर से जनगणना होगी तो 2011 की इंपॉर्टेंट जब तक नहीं होती तब उसके बाद 2011-21 की भी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। सेक्स रेशियो को याद रखना है, 972 है। सेक्स रेशियो को मैंने पिछली वीडियो में अच्छी तरह से डिफाइन किया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले की आबादी या जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आपको पता है कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश का ऐसा जिला जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं, जनता रहती है, जनसंख्या हिमाचल प्रदेश की सबसे ज़्यादा कांगड़ा जिले की है। ओके, शिमला शहर भूकंप खतरे के किस जोन में आता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस, याद रखना है। हिमाचल प्रदेश का जैसे आप जानते हैं कि अलग अलग जोन होते हैं, तो हिमाचल प्रदेश का जो शिमला शहर है, जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है, वो चौथे जोन में आता है, फोर्थ जोन में आता है। ओके, तो याद रखना है, मतलब हिमाचल प्रदेश का जो मेजोरिटी ऑफ एरिया वो फोर्थ और फिफ्थ, 4 से 5 जो नंबर के जोन है वहाँ पे फॉल करता है। यहाँ पे शिमला का पूछा तो शिमला का फोर्थ नंबर पे या फोर्थ जोन पे फॉल करता है। बॉलीवुड अभिनेता अनुपम खेर का जन्म भारत के किस शहर में हुआ था? तो शिमला में होता। आप जानते हैं कि अनुपम खेर बॉलीवुड के कितने बड़े नाम है, बहुत सारी उन्होंने मूवीज़ की है बॉलीवुड में, तो ये शिमला जिले से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का राजकीय पक्षी का नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है जज्जू राना। ओके, प्रश्न नंबर 28वां है, कौन सा जानवर हिमाचल प्रदेश के राजकीय पशु के रूप में माना जाता है? बर्फीला तेंदुआ। जो बर्फीला तेंदुआ है इसको हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु माना जाता है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? तो लाहौल स्पीति में सबसे कम वर्षा होती है, ये याद रखना है। क्वेश्चन अगर इस तरह से पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले के किस स्थान में सबसे अधिक वर्षा होती है, तो कांगड़ा जिले के धर्मशाला में सबसे अधिक वर्षा होती है। तो ये आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है, इसलिए मैंने बता दिया। हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा कांगड़ा के धर्मशाला जगह में होती है और सबसे कम जो है लाहौल स्पीति के अगर जगह पूछे तो स्पीति में होती है, याद रखना है, लाहौल स्पीति के स्पीति जगह पे। ओके, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है हिमाचल प्रदेश के निवासी गुज्जर किसके वंशज माने जाते हैं? हिमाचल प्रदेश के जो गुज्जर निवासी है वो हूण जो वंशज है, हूण के वंशज वो मानते हैं अपने आप को। शिमला का उपनाम क्या है? तो आप सभी जानते हैं, हमारी राजधानी पहाड़ों की रानी इसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालदेहरा गोल्फ क्लब किस राज्य में स्थित है? तो आप जानते हैं नालदेहरा हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। हिमाचल प्रदेश के किस धर्म के लोगों की जनसंख्या सबसे अधिक है? आप जानते हैं हिमाचल प्रदेश में अधिकतर जनसंख्या जो है वो हिंदू की है, हिंदुइज्म। हिमाचल प्रदेश कब अपना राज्य निर्माण दिवस मनाता है? तो 25 जनवरी। रीज़न आपको पता ही होगा कि 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो तब से हिमाचल प्रदेश अपना निर्माण दिवस जो है फाउंडेशन डे, फाउंडेशन तो 15 अप्रैल 1948 को हुई थी, लेकिन दर्जा जो गया था आधिकारिक दर्जा जिसे कहते हैं, जब 18वां राज्य बना था हिमाचल प्रदेश देश का, वो पूर्ण दर्जा जो दिया था वो 25 जनवरी 1971 को दिया गया था। इसलिए 25 जनवरी को हिमाचल प्रदेश अपना निर्माण दिवस मनाता है। हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी का नाम बताइए गाइस, तो रेयो पुरगिल है। याद रखना, यहाँ पे शब्दों से आप कंफ्यूज ना होइएगा गाइस, फिर से मैं बता देता हूँ। हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी का नाम जो है रेयो पुरगिल है। अगर पूछा हो जाता कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी, पहाड़ी चोटी ना पूछा तो सिंपल चोटी, तब गाइस शीला होना था। ओके, तो याद रखिएगा तब शीला होना था, जो किन्नौर जिले में पड़ती है। यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी का नाम दिया है तो इसका रेयो पुरगिल होगा। अगला प्रश्न है, 1985 में निर्मल वर्मा की किस कृति ने साहित्य अकादमी अवार्ड जीता था? तो कौवे और काला पानी नामक जो ये साहित्य अकादमी अवार्ड इसके द्वारा जीता गया था। ओके, ये किसके द्वारा बने था? निर्मल वर्मा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश भारत देश के किस क्षेत्र का हिस्सा है? तो जानते हैं नॉर्थ india में हिमाचल प्रदेश पड़ता है, तो उत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है प्रश्न नंबर 38, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा निर्मित प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी थी? गिरी। गाइस याद रखना, हिमाचल प्रदेश की प्रथम जल विद्युत परियोजना गिरी थी। अगर ऐसा बोले कि हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना कौन सी थी, तो गाइस याद रखना है शानन परियोजना। ओके, यहाँ पे शब्दों से आप ध्यान दीजिएगा गाइस, इसमें डिफरेंस क्या है आप कंफ्यूज ना हो। हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना शानन है, जो कि जोगिंदर नगर मंडी जिले में है। अब डिफरेंस क्या है गाइस, जब ये शानन परियोजना बनी थी, ये 1930 के आसपास बनी थी, उस समय हिमाचल प्रदेश पंजाब जो राज्य है उसके अधीन था, मतलब हिमाचल प्रदेश और पंजाब दोनों एक ही स्टेट थे। आप जानते हैं ना कि हिमाचल प्रदेश पंजाब से अलग हुआ है। ओके, तो उस टाइम जो है जो शानन परियोजना बनी थी, पहली जल विद्युत परियोजना, वो पंजाब का इसके ऊपर पंजाब सरकार ने इसको बनाया था और इसकी वर्तमान समय में ऑपरेट भी पंजाब इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड करता है, पंजाब सरकार। ओके, तो क्या है कि अभी वर्तमान समय में भी शानन परियोजना के ऊपर किसका अधिकार है? पूर्ण रूप से पंजाब राज्य बिजली बोर्ड का या पंजाब सरकार का। तो यही कारण है कि शानन परियोजना तो हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है, तो शानन है। ये एग्जाम में भी आता है इस ढंग से याद रखिएगा। अगर ऐसा पूछा होता, अगर यहाँ पे हिमाचल प्रदेश सरकार ना दिया हो, सिंपल पूछा हो कि हिमाचल प्रदेश की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है, तब तो आप शानन लगाएंगे। अगर ऐसा दिया हो हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा, मतलब हिमाचल प्रदेश की सरकार द्वारा बनाई गई है, तब गिरी होगी। तो साथियों जैसे मैंने अभी बताया, इसको आप ढंग से समझ लीजिएगा। अगर हिमाचल प्रदेश सरकार को भी मेंशन किया जाता है क्वेश्चन में, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में अगर इस तरह से क्वेश्चन आए कि हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा निर्मित प्रथम जल विद्युत परियोजना, तब तो गिरी होगा। अगर सिंपल पूछा हो कि हिमाचल प्रदेश में प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी थी, तब शानन होगा। इस तरह से पूछ लेता है कि शानन परियोजना कहाँ पर है, तो वो जोगिंदर नगर मंडी जिले में है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 39 है, हिमाचल प्रदेश सबसे अधिक जल घनत्व वाली नदी कौन सी है? तो चिनाब है गाइस, याद रखिएगा, हिमाचल प्रदेश की सबसे अधिक जल घनत्व वाली नदी चिनाब है। अगर सबसे लंबी नदी पूछे तो सतलुज है, ये भी आपको याद रखना है। और कुल मुख्य नदी हिमाचल में कितनी बहती है? 5, जिसमें से चिनाब जो है सबसे अधिक जल घनत्व वाली नदी है। मतलब जितना चिनाब नदी का क्षेत्रफल है उसमें इसके मुकाबले अत्यधिक पानी स्टोर किया होता है। ओके, इस हिसाब से जल घनत्व को निकालते हैं। लेकिन लंबी नदी अगर पूछे तो सतलुज है। कौन सा जिला शिवालिक पहाड़ियों को नहीं छूता? तो ऊना जो ऐसा जिला है जो शिवालिक पहाड़ियों को नहीं छूता है। हिमाचल प्रदेश हरियाणा की कौन सी दिशा में स्थित है? तो हरियाणा, यहाँ कंफ्यूज ना होइएगा गाइस, आप जानते हैं कि हरियाणा जो हिमाचल प्रदेश की साउथ जिले, साउथ डायरेक्शन में, मतलब ऊपर नीचे है ऐसे, जैसे ये नॉर्थ है ये साउथ है, हिमाचल प्रदेश उत्तर में है, हरियाणा दक्षिण में है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश हरियाणा की पूछा है, मतलब इसके रिस्पेक्टिव में कहाँ है, तो इसके रिस्पेक्टिव में तो ऊपरी साइड है, मतलब उत्तर की ओर है। सिंपल हो सकता है कि हरियाणा की पूछा तब दक्षिण में बताना था, तो आपने कंफ्यूज नहीं करना है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दंत कथाओं के अनुसार किन्नरों का पहला राजा कौन था? तो ये आपको याद रखना है, जो किन्नरों का पहला राजा वो प्रद्युमन था। ओके, ये गाइस दंत कथाओं की बात की जा रही है। आप जानते हैं दंत कथा होती है जो मुख के द्वारा सुनाई जाती है, जैसे हमारे पूर्वजों के द्वारा, जैसे टीवी से, जब टीवी का ज़माना नहीं था, डिजिटलाइजेशन या जिस टाइम टेक्नोलॉजी बिल्कुल अपने मतलब बिल्कुल नहीं था कुछ भी, तो उस टाइम दंत कथाएँ सुनाई जाती थी, जैसे आपके दादा के दादा के द्वारा जो सुनाई जाती थी, जैसे रामायण में ऐसा हुआ है वैसा हुआ है, तो वो एक दंत कथा होती है, उसमें कोई प्रमाणिक चीज़ें नहीं होती थी। उसी तरह से क्वेश्चन यहाँ पे है कि किन्नरों का पहला राजा कौन सा, तो प्रद्युमन था दंत कथा के अनुसार हिमाचल प्रदेश में। ओके, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सी जनजाति हिमाचल प्रदेश में प्रारंभिक युग में नहीं पाई जाती थी? तो पंगवाला जो जनजाति है हिमाचल प्रदेश के शुरुआती युगों में नहीं पाई जाती थी। अगला प्रश्न है, सुशर्मा वंश का वास्तविक सिंहासन कहाँ पर स्थित था? तो मुल्तान में इसका वास्तविक सिंहासन स्थित था। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आधुनिक समय में त्रिगर्त को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है कांगड़ा, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में भी ये चीज़ बताई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, पंजाब उच्च न्यायालय चंडीगढ़ स्थानांतरित होने से पहले शिमला की किस इमारत में स्थित था? तो पीटरहॉफ। तो गाइस इस क्वेश्चन को ढंग से समझिएगा। प्रश्न कह रहा है कि जो वर्तमान में पंजाब हाईकोर्ट है चंडीगढ़ में है, वो जब उसको चेंज किया गया था तो पहले शिमला में था, तो किस इमारत में? तो शिमला के पीटरहॉफ में था। ओके, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पाई जाने वाली जाति आर्य उत्पत्ति से संबंधित नहीं है, तो त्यूरी से ये संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो गाइस बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि 2011 जनगणना के अनुसार चंबा जिला ऐसा जिला है जहां पर महिला साक्षरता दर कम है, यानी कि कहने का मतलब है कि चंबा जिले में सबसे कम पढ़ी लिखी महिलाएं हैं। तो ओके, तो ये आपको याद रखना है, सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला है जिसमें कि महिलाओं की संख्या सबसे अधिक है, मतलब जहाँ पे अनपढ़ महिलाएं ज़्यादा है, इसीलिए महिला साक्षरता दर जहाँ पे कम है वो चंबा है। तो गाइस दर से कंफ्यूज ना होइएगा, साक्षरता दर बोला है यहाँ पर, अगर ऐसा बोला होता कि अनपढ़ या अशिक्षित महिलाएं कहाँ पर ज़्यादा है तो ज़्यादा चंबा में है, तो साक्षरता दर इसका मतलब लिटरेसी रेट जो है वो चंबा का सबसे कम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर 49, अदरक उत्पादन में कौन सा जिला हिमाचल प्रदेश में अव्वल है? तो आप जानते हैं सिरमौर में सबसे ज़्यादा अदरक उत्पादन के लिए जाना जाता है। प्रसिद्ध अभिनेत्री कंगना रनौत हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंध रखती है? तो आप जानते हैं कि कंगना रनौत एक ऐसी बॉलीवुड की अभिनेत्री है जो हिमाचल प्रदेश से संबंध रखती है। कौन से जिले से? तो मंडी से ये अपना संबंध रखती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
प्रश्न नंबर 51 है, कौन सा कस्बा पूर्व में धमेरी या धमेड़ी नाम से प्रसिद्ध था? तो नूरपुर इसे संबंध रखता था। हिमाचल प्रदेश की दूसरी सबसे प्राचीन रियासत कौन सी थी? जिस तरह से हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी रियासत त्रिगर्त जो वर्तमान समय में कांगड़ा में है, उसी तरह से दूसरी सबसे प्राचीन रियासत थी कुलूत। और कुलूत के जो वर्तमान में कुल्लू जिले से इसका वर्तमान का नाम है कुल्लू जिला जो है, इसी का पुराना नाम कुलूत था। ओके, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है क्वेश्चन नंबर 53, हिमाचल प्रदेश के प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थे? क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट जैसा है। हिमाचल प्रदेश में प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश, गाइस मुख्य न्यायाधीश की बात की गई है, मतलब जो हाई कोर्ट के मुख्य महिला न्यायाधीश थी वो श्रीमती शीला कौल थी। ध्यान दीजिएगा, श्रीमती शीला कौल। सरगाघाट उपमंडल किस जिले में पड़ता है? तो ये मंडी जिले में है। कौन सी झील लाहौल स्पीति जिले में व्यवस्थित नहीं है? तो डांकर झील नहीं है। हिमाचल प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? पिछली वीडियो में मैंने डिस्कस की थी, लगभग 68 लाख है। अगर एग्जैक्ट पूछे तो 68,64,602 है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 की जनसंख्या के हिसाब से। ओके, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। शिमला हिमाचल प्रदेश से किस भारतीय राज्य की राजधानी थी? पंजाब। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया हिमाचल प्रदेश पंजाब से अलग हुआ है, तो जो शिमला है वो पहले पंजाब की राजधानी थी। 2005 के ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल सर्वे के अनुसार भारत का कौन सा राज्य दूसरा सबसे कम भ्रष्ट राज्य है? तो हिमाचल प्रदेश। गाइस 2005 के ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल सर्वे हुआ था, उसके अनुसार भारत का सबसे कौन सा राज्य दूसरा सबसे कम भ्रष्ट राज्य था? तो हिमाचल था। It means clear है कि हिमाचल प्रदेश में करप्शन उस लेवल तक का नहीं है जितना कि देश के अन्य राज्य में है, तो एक अच्छी चीज़ है ये हिमाचल प्रदेश के लिए। हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष दिया गया था? 1971। आप जानते हैं कि 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। किस व्यक्ति ने 1863 में शिमला को गर्मियों की राजधानी बना दिया था? तो जॉन लॉरेंस। ये व्यक्ति जो है जॉन लॉरेंस, इंपॉर्टेंट नाम है। जॉन लॉरेंस ने ही 1863 में शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बना दिया था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61वां, बाईसिग्रिल लॉज किसके शासन के समय बना था? तो लॉर्ड डफरिन के द्वारा ये बना था। हिमाचल प्रदेश कुल कितने संसदीय क्षेत्र में बंटा हुआ है? तो 4 संसदीय क्षेत्र में बंटा हुआ है। 4 संसदीय क्षेत्र का मतलब गाइस कि 4 सांसद यहाँ से चुनकर जाते हैं अलग अलग क्षेत्र से, मंडी, शिमला, हमीरपुर और कांगड़ा से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में सबसे ज़्यादा दिन तक काम करने वाले कौन हैं? तो वीरभद्र सिंह। आप जानते हैं हिमाचल प्रदेश के ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं जो सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री बने, तो अगर अधिक बार मुख्यमंत्री बनेंगे तो सबसे ज़्यादा दिन तक भी यही काम करेंगे। ओके, तो बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिमाचल प्रदेश के शिमला हिमालय के किस क्षेत्र में आता है? तो दक्षिणी हिमालय। क्वेश्चन ऐसा पूछा गया कि जो हिमाचल प्रदेश के शिमला जिला है वो हिमालय के किस क्षेत्र में आता है? तो दक्षिणी पश्चिमी में इसकी लोकेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश आर्किटेक्ट ने राष्ट्रपति निवास शिमला का डिजाइन बनवाया था? तो हेनरी इरविन ने। ये एक ऐसे ब्रिटिश आर्किटेक्ट थे जिन्हें राष्ट्रपति निवास, जो शिमला में राष्ट्रपति निवास है, उसका डिज़ाइन बनाया था। भारत के कितने राज्य हिमाचल की सीमा को छूते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, 4 याद रखना है। कुछ 5 से इसको कंफ्यूज करते हैं, 5 इसका गलत आंसर है जबकि राइट आंसर इसका 4 है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है कि भारत के कितने राज्य हिमाचल प्रदेश की सीमा को छूते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 4। ओके, क्षेत्रफल के अनुसार हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है शिमला। शहर पूछा है यहाँ पर, अगर जिला पूछा होता तो लाहौल स्पीति होना था। ओके, कलका शिमला रेलवे लाइन किस वर्ष बनी थी? तो 1906 में ये बनी थी और 2008 में इसको विश्व धरोहर जो है, विश्व धरोहर में इसको चयनित किया गया था, विश्व धरोहर 2008। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रपति निवास जिसे बिसरेगल लॉज भी कहा जाता है कहाँ स्थित है? तो शिमला में है, जहाँ पे राष्ट्रपति निवास है, बिसरेगल लॉज। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित राज्यों का दर्जा कब प्राप्त हुआ था? तो इसका राइट आंसर है 1 नवंबर 1956। 1956 तो आपको याद रखना ही है गाइस, 1956, क्योंकि उसी समय हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था, यूनियन टेरिटरी। अगर एग्जैक्ट डेट पूछे तो 1 नवंबर 1956। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सबसे पहले पंचायती राज कब शुरू हुआ था? तो 1963 में हिमाचल प्रदेश का जो पंचायती राज सिस्टम है वो शुरू हुआ था। पंचायती राज तो आप जानते हैं, जो अभी हाल ही में इसके इलेक्शन हुए थे पंचायत के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में से होकर कितनी बड़ी नदियां बहती है? तो अभी जैसे मैंने आपको बताया 5 मुख्य नदियां हिमाचल प्रदेश में बहती है, जिसमें से मुख्य सतलुज, चिनाब, यमुना और रावी नदी मुख्य है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। शिवालिक घाटियों की अधिकतम ऊंचाई कितनी है? तो गाइस आप जानते हैं शिवालिक घाटियां या पहाड़ियां ऐसी होती है जो निम्न हिमालय में फॉल करती है, जिसकी हाइट जो है मैक्सिमम 1500 मीटर तक होती है। ओके, क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण मंदिर कहाँ पर है? जो स्वर्ण नहीं है गाइस, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे सूर्य मंदिर होना, स्वर्ण नहीं है। गोल्डन टेम्पल तो india में एक ही जगह है, अमृतसर में, आप जानते हैं। यहाँ पे स्वर्ण नहीं है, सूर्य मंदिर है गाइस। ये सूर्य मंदिर जो है ये नीरत में है, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे टाइपिंग के लिए। तो हिमाचल प्रदेश में सूर्य मंदिर है वो नीरत में है, और नीरत कहाँ पे पड़ता है? ये रामपुर में पड़ता है, शिमला जिले में। ओके, शिमला जिले की रामपुर तहसील में नीरत में जो है सूर्य मंदिर है। स्वर्ण मंदिर अगर पूछे तो स्वर्ण मंदिर हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ये है पंजाब में, अमृतसर में, इसको गोल्डन टेम्पल कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में 84 मंदिरों का समूह कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है भरमौर। तो याद रखिएगा गाइस, चंबा के भरमौर में 84 मंदिरों का समूह है, तो आपको याद रखना है। हिमाचल प्रदेश का सबसे ऊंचा गांव कौन सा है? तो ये किब्बर है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है। हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना समाचार पत्र कौन सा है? तो क्षेत्रीय तेज हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना समाचार पत्र था। अगर ऐसा पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना साप्ताहिक समाचार पत्र कौन सा था, तो गिरिराज है। ओके, तो कंफ्यूज ना करिएगा आप। क्वेश्चन नंबर 78 है, कौन सी जनजाति हिमाचल प्रदेश में नहीं पाई जाती है? तो मीणा नहीं पाई जाती है। परशुराम मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये निरमंड में स्थित है। निरमंड हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले का सबसे बड़ा गांव भी है। हिमाचल का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो बर्फ से ढका हुआ पहाड़ों की भूमि को हिमाचल कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पांडवों ने संभवतः 12 साल का वनवास किस क्षेत्र में काटा था? तो इसका जो राइट आंसर है महासू में। जो पांडवों ने ऐसा माना जाता है कि 12 साल का वनवास महासू में काटा था, जो महासू है वर्तमान में शिमला जिले में है। हिमाचल, माफ कीजिएगा, महाभारत की लड़ाई में सुशर्मा चंद्र ने किसका साथ दिया था? मैंने भी आपको बताया कि सुशर्मा चंद्र जो थे इन्होंने जो है महाभारत का युद्ध लड़ा था और ये पांडवों की तरफ से ना लड़के ये कौरवों की तरफ से लड़े थे महाभारत के युद्ध में। हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी कौन थे? ऐसा माना जाता है जो कोल नामक निवासी है वो हिमाचल प्रदेश के सबसे प्राचीनतम निवासी है कोल। ओके, तो आपको याद रखना है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले की रुमाल कला विश्व प्रसिद्ध है? तो चंबा की रुमाल कला विश्व में प्रसिद्ध है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? सबसे बड़ी यहाँ से पूछा गया है जल विद्युत, तो सबसे बड़ी है नाथपा झाकड़ी। ओके, तो याद रखना है आपको नाथपा झाकड़ी हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो गाइज ये शायद क्वेश्चन थोड़ा टाइप में गलत हुआ है, कांग्रेस का राइट आंसर नहीं है। हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध सूर्य मंदिर जो है वो नीरथ में, जैसे मैंने अभी आपको बताया, नीरथ शिमला जिले में पड़ता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बकलो छाबनी बोर्ड किस जिले में स्थित है? तो ये चंबा में है। नेक्स्ट प्रश्न है, मशरूम सिटी के नाम से प्रसिद्ध शहर कौन सा है? तो सोलन जिले को मशरूम सिटी या मशरूम के उत्पादन में जाना जाता है। सबसे ज़्यादा उत्पादन हिमाचल प्रदेश का सोलन जिले में होता है मशरूम के लिए। ओके, तो मशरूम सिटी से सोलन को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालापाटा नामक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल किस जिले में स्थित है? तो चंबा में है कालापोटा, माफ कीजिएगा पाटा नहीं, कालापोटा नामक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल चंबा जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्यंगमणि पाल नामक शासक ने किस प्राचीन रियासत की स्थापना की थी? तो सुकेत रियासत थी, उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो भ्यंगमणि पाल के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, अपनी अंतर्राष्ट्रीय रुमाल कला के लिए प्रसिद्ध कौन सा जिला है? जैसे मैंने अभी बताया चंबा जिला है।
नेक्स्ट प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य कौन सा है? तो आप जानते हैं नाटी हिमाचल प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है। हिमाचल प्रदेश में ये फेमस है, पूरे विश्व में हिमाचल प्रदेश की नाटी फेमस है। हिमाचल प्रदेश राज्य में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं? तो गाइज जो लेजिस्लेटिव सीट्स है विधानसभा की वो 68 है, ये आपको याद रखनी है। 68 सीटें हिमाचल प्रदेश में है विधानसभा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला की सबसे ऊंचाई पर स्थित जगह कौन सी है? तो जाखू हिल एक ऐसी पर्यटन जगह है गाइज, यहाँ पे थोड़ा आप ऐसा ना पूछिए, यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन गलत है। शिमला की यहाँ पे पूछा कि शिमला की सबसे ऊंचाई पर स्थित पर्यटन स्थल, यहाँ पे इस तरह से आना था, पर्यटन स्थल कौन सा है? तो जाखू हिल है। ओके, ये पर्यटन स्थल है गाइस, सिंपल जगह नहीं है। हिमाचल प्रदेश के राज्य पुष्प का नाम क्या है? तो बुरांस जो है, गुलाबी बुरांस हिमाचल प्रदेश का राज्य पुष्प है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुफरी जो कि एक शीत क्रीड़ा केंद्र है हिमाचल प्रदेश के किस शहर में है या जिले में है? तो शिमला जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो YS Parmar, Yashwant Singh Parmar Himachal Pradesh के पहले मुख्यमंत्री बने थे। सोलंग वैली किस राज्य में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में सोलंग वैली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वृक्ष को हिमाचल प्रदेश के राजकीय वृक्ष का दर्जा दिया गया है? तो देवदार जो है हिमाचल प्रदेश का राजकीय वृक्ष है। तो गाइज ये थे इस वीडियो में आज के टॉप 100 MCQ जो किसी भी हिमाचल प्रदेश के कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो फिर से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, वीडियो को लाइक कर लें, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि आपको ये ऑल इन वन वीडियो कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगती है तो हम कोशिश करेंगे कि और ऐसी नई वीडियो लाएं जिसमें और भी ज़्यादा बेहतर रूप से हम टॉप 100 कोई और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आएँ, उसके लिए आप अपनी राय ज़रूर दें। और अगर हो सके तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें स्टडी ग्रुप्स का, जैसा मैंने अभी बताया, फेसबुक, व्हाट्सएप या जहाँ पे भी आपका कोई भी स्टडी ग्रुप है। ओके गाइज, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना स्वास्थ्य का ख्याल रखें। गुड बाय, जय हिंद।